बस साथ रख जोशुद है सिपाही से बाबा बने S.P. सिंग का वैभव उनके वाइट हाउस में देखने को मिलता है एक हेक्टेर शेत्रु में बने इस परिसर में आवास के साथ आश्रम भी संचालित है इसे किले नुमा अंदाज में बनाया गया है बाहरी दिवारे सफेद रंग में है और उचाई इतनी हैं कि बाहर से कोई जांक भी नहीं सकता नौकरी से त्याक पत्रु देने के बाद पटियाली तहसील शेत्र के ग्राम बहादुर नगर निवासी सूरजपाल ने पैत्रिक गाउं में एक हेक्टर से ज्यादा भूमी पर आश्रम की स्थापना साल 1992 में की पत्याली स्थिरपूरा मार्क स्थित मार्क पर आश्रम का मुख्य गेट है आश्रम की स्थापना के साथ इनका नाम साकार विश्वहरी भोले बाबा हो गया शुरुआत में आश्रम परिसर में निर्मान कम था और खुली भूमी ज्यादा थी धीरे धीरे इस परिसर में अने भवनों का निर्मान होता रहा जानकार बताते हैं कि अब परिसर में विशाल रसोई ग्रह है जिसमें हर महीने के पहले मंगलवार को होने वाले विशाल सत्संग के दौरान भोजन और प्रसाद बनता है सैकडो सेवादार इसमें सहयोग करते हैं वहीं सत्संग भवन के साथ अतिती ग्रह का भी निर्मान हो चुका है गद्धी भवन भी बनाया गया है इस विशाल परिसर में हजारों लोग जमा हो सकते हैं दिवारों की उचाई दस फीट के लगभग है इसके साथ ही विशाल प्रवेश द्वार के ओपर वाच टावर भी बनाया गया है परिसर पूर्ण रूप से सुरक्षित बनाया गया है महा के प्रथम मंगलवार को विशाल सत्संग का आयोजन किया जाता है जिसमें आसपास के राजों से श्रधालू आते हैं